हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।
रोडवेज चक्काजाम से निजी बस संचालक कूट रहे चांदी। राजस्थान रोडवेज की प्रदेशव्यापी चक्काजाम हड़ताल बुधवार को तीसरे दिन भी जारी रही। ऐसे में निजी बस संचालक इस हड़ताल का पूरा फायदा उठा रहे हैं। वे बस यात्रियों से मनमाना किराया वसूलते हैं। वहीं तीन दिन से चल रही हड़ताल से राज्य सरकार को भी करोड़ों रुपए का घाटा उठाना पड़ रहा है। रोडवेज कर्मचारियों ने अपनी मांगों को लेकर बुधवार को केंद्रीय बस स्टैंड पर धरना प्रदर्शन और नारेबाजी की। रोडवेज बसों की चक्काजाम बुधवार को भी थमे रहे। इस हड़ताल में हजारों यात्री आज भी परेशान हैं। यात्री निजी बसों और रेलवे में सफर करने को मजबूर हो गए हैं। वहीं मनमाने किराए से निजी बस ऑपरेटर अपनी चांदी कूटने में लगे हैं। हड़ताल के कारण यात्री बेबस नजर आ रहे हैं। खासतौर से वे यात्री जिन्होंने सुविधाजनक यात्रा के लिए अपना टिकट रिजर्व कर रखा था। ऐसे यात्री राइका बाग बस स्टैंड आते हैं और निराश होकर लौट जाते हैं। रोडवेज कर्मचारियों की हड़ताल का आज तीसरा दिन है। रोडवेज कर्मचारी धरना देकर प्रदर्शन कर रहे हैं। डिपो से बसों पर परिचालन बंद होने से यात्री अधिक किराया देकर निजी गाड़ियों में यात्रा करने के लिए मजबूर हैं। रोडवेज को भी रोजाना करीब पंद्रह लाख रुपए का घाटा उठाना पड़ रहा है। रोडवेज बसों के पहिए थमने से प्रतिदिन प्रदेश के करीब दस लाख यात्रियों को परेशानी झेलनी पड़ रही है। हड़ताल से जोधपुर डिपो में तीन दिन में करीब चालीस लाख रुपए राजस्व घाटा हुआ और चालीस हजार यात्री भार रोडवेज का इंतजार करता रहा। रोडवेज की हड़ताल के कारण सरकार का राजस्व कम हो रहा है, वहीं अवैध और परमिटधारी बसों के मालिकों की चांदी हो रही है। वे हड़ताल का फायदा उठाकर मनचाहा किराया वसूलने में लगे हुए हैं। सातवें वेतनमान सहित अन्य मांगों को लेकर रोडवेज कर्मी रविवार की रात से हड़ताल पर बैठे हैं। इस हड़ताल को राज्य के अन्य कर्मचारी संगठनों ने भी समर्थन दिया। सरकार से अपनी मांगे मनवाने के लिए रोडवेज कर्मियों की समस्याओं और मांगों को निराकरण करने के लिए सरकार तैयार नहीं है और सरकार और कर्मचारियों की हठधर्मिता के कारण आम जन को परेशान होना पड़ा है। Rajasthan state roadways employees union ATTUC के प्रदेश सचिव लक्ष्मण सिंह राजपुरोहित ने बताया कि समझौता वार्ता के दौरान लिखित समझौतों को निर्धारित समय विधि में लागू नहीं करने, सातवां वेतन आयोग लागू करने, पदोन्नति करने, नई बसों की खरीद करने, रोडवेज में विभिन्न पदों पर नई भर्ती करने सहित अन्य मांगों को लेकर आंदोलन कर रहे हैं।
ये जो 27 जुलाई 2018 को हमारा लिखित में समझौता हुआ, उस समझौते के तहत आज हमारा तीसरा दिन का जो आंदोलन है जारी है और हमें जो जानकारियाँ मिली है, हमें दुख भी है कि बाहर यात्रियों को लूटा जा रहा है। जो बाहर यात्री है, जहाँ पहले पचास रुपये किराया होता था, वहाँ डेढ़ सौ रुपये किराया वसूल किया जा रहा है और भेड़ बकरी की तरह सवारियाँ भरी जा रही है। और जो हमने सुविधा के आधार पर रामदेवरा मेले के अंदर बसें लगाई थी और एक सौ पैंतालीस रुपये के अंदर उन यात्रियों को रामदेवरा ले जाते थे, आज उनके तीन सौ, तीन सौ, साढ़े तीन सौ, पाँच सौ इस प्रकार से किराया वसूल किया जा रहा है, जिससे हमें भी ये दुख महसूस हो रहा है कि हमने ऐसे मौके पे हड़ताल कर दी जिस मौके मौके पे रामदेवरा मेला चल रहा है, मगर हम भी मजबूर हैं। हम इसलिए मजबूर हैं कि हमारे जो समझौता हुआ वो लागू नहीं किया जा रहा है, लिखित में समझौता हुआ लागू नहीं किया जा रहा है। आगे आचार संहिता लग, लगने वाली है पाँच अक्टूबर को। इस चीज़ को देखते हुए हमने ये कदम उठाया है और हम सरकार से मांग करते हैं कि हमारी मांग जल्दी से जल्दी पूरी की जाए।
जोधपुर से JAGRUK TV की रिपोर्ट।